रूस युक्रेन के एक के बाद एक इलाकों पर तेजी से कबजा करता जा रहा है और युक्रेन को उसके मददगार जरुरत के वक्त हथियार तक नहीं दे पाए अमेरिका जैसे बड़े और ताकतों समर्थक होने के बाद भी युक्रेन युद्ध के मैदान में लगातार कमजोर हुआ है हाला कि देखने में ये भलही युक्रेन की कमजोरी दिखे लेकिन यदि युक्रेन हारता है और युद्ध में पिछड़ता है तो ये कहीं न कहीं अमेरिका की रणनितिक हार होगी दरसल ये साफ है कि युक्रेन को अमेरिका का समर्थन मिला हुआ है और अमेरिका उसे सेने हथियारों से लेकर हर तरह की मदद दे रहा है बस कमी सिर्फ इतनी है कि जब यूकरेन को मदद की जरूरत होती है उस वक्त उसके पास मदद नहीं पहुच पाती हाला के अंदर ही अंदर यूकरेन को भी इस बात का एसास जरूर हो गया है कि अमेरिका कहने के लिए भले ही संपन और टाकतवर देश है लेकिन यूकरेन की जरूरत के वक्त वो असल में उसकी मदद नहीं कर पाया नहीं तो एक समय युद के मैदान में बढ़त बनाय हुए यूकरेन की ऐसी हालत कभी न होती कि रूस एक के बाद एक यूकरेनी इलाकों पर कबजा करता जाय है यूकरेन का एक दूसरा मददगार बिटेन तो लगभग गायब साही रहा बड़े नाम वाले देशों ने भले ही यूकरेन की पर्याप्त मदद न की हो लेकिन कई नेटो सहयोगी देशों ने यूक्रेन को काफी हिम्मत आप एक नेटो सहयोगी एस्टोनिया यूक्रेन की मदद के लिए उसकी धर्ती पर सीना भेजने पर विचार कर रहा है इससे पहले फ्रांस की राष्टपती इमेनुल मैक्रो भी ऐसा विचार व्रेक्ट कर चुके हैं एस्टोनिया का आगे आना किस ये भी बहुत महत्तपूर है क्योंकि वो रूस के साथ 545 मिल की सीमा साजा करता है और वो गैर लड़ाको भूमिकाओं के लिए पश्मी युक्रेन में सीना भेजने को लेकर गंभीरता से विचार कर रहा है एस्टोनियाई राष्टपती के राष्ट्रिय सुरक्षा सलाकार मैडिस रोल ने इसी हपते ये जानकारी दी है रोल ने कहा कि हमें सभी संभावनाओं पर गौर करना चाहिए उनके मताबिक युक्रेन के मदद की बात को हमें सिर्फ दिमाग तक सिमित नहीं रखना चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि स्टोनिया व्यापक नेटो मिशन के हिस्से के रूप में होने वाली किसी भी तैनाती को प्राथमिक तादेगा उनके मुताबिक ये प्रयास एक व्यापक संयुक्त ताकत और दिर्ध संकल्थ को दिखाएगा रोल के बयानों को बर चड़कर यूक्रेन का साथ देने वाले नए बयानों के रूप में देखा जा रहा है इससे पहले मैकरो पहले ऐसे रखती थे जिन्नोंने यूक्रेन की धरती पर नेटो सेनिकों के तैनाती की समभावना जटाई थी उनके विचारों को नेटों के बाल्टिक सदस्यों का समर्थन मिला था मैकरों अभी भी अपने बयान पर कायम है उन्हों इस महीने की शुरुआत में भी कहा कि अगर रूसी सेना अग्रिम पंक्ती में घुस्ती है तो फ्रांस युक्रेन में सेना भेजने पर विचार करेगा मार्च में पुलैंड के उप विदेश मंतरी आंद्रे सजेना ने भी कहा था कि यदि युक्रेन पर बंबारी के लिए रूस मित्र देशों के हवाई एक शेतर का इस्तमाल करता है तो उनका देश उन रूसी निसाइलों को मार गिरा सकता है जर्मन राजनितिक नेताओं ने इस महीने इसी तरह का एक प्रस्ताव दिया था जिसमें सुझाया गया था कि पोलैंड और रोमानिया में अस्थित नेटो वाई रक्षा प्रणाली युक्रेन में लगबग उसे सैन्य हत्यार देने वाले देशों को रूस ने चेताओनी भी दी है रूसी राज़्मदी का रैले के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि हमने बार-बार कहा कि नेटो देशों की सेना द्वारा इस युद्ध में हस्तक शेप से भारी खत्रा पैड़ा हो सकता है रूस ने इसे उकसावे वाला कदम बताया है रूस का कहना है कि वो इसे बहुत गौर से देख रहा है आप